Hello friends, most welcome to the River Text Book. आज के इस सेशन में हम शुरू करेंगे class 5 की ये किताब है स्टार्टअप साइंस। ये ज़्यादातर पब्लिक स्कूल्स में ये एज ए टेक्स्ट बुक इसको रेफ़र किया गया है। तो हम इसमें पहले चैप्टर से हम शुरू करेंगे। ये बुक काफ़ी इजी टू अंडरस्टैंड है, इसका लैंग्वेज काफ़ी इजी है और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है ये किताब। तो आ, ये हमारा पहला चैप्टर है The world of animals. The earth is a home to a variety of plants and animals. पृथ्वी एक निवास है, पृथ्वी एक घर है विभिन्न प्रकार के पौधों और पशुओं का। Like plants, even the animals found on this planet are very diverse in nature. पौधों की तरह इस ग्रह पे जानवर भी नाना प्रकार के भिन्न भिन्न प्रकार के पाए जाते हैं। These creatures differ from each other in their food and feeding habits. इन जीव जंतुओं का एक दूसरों से खाना अलग है, इनके पालन पोषण, खाने का प्रबंधन करने का तरीका, नेस्टिंग हैबिट्स, घोंसले बनाने का तरीका, या फिर छोटे जानवरों का घर बनाने का तरीका ताकि वो अप, उनके शिकारियों से वो अप, उनकी वो अपनी रक्षा कर सकें। मोड्स ऑफ लोकोमोशन, इनके एक जगह से दूसरे जगह जाने का तरीका, इनके अंदर की गतिशीलता एंड मैनी अदर कैरेक्टरिस्टिक्स और अन्य सारी और अन्य दूसरी विशेषताएं, ये इन जानवरों में एक दूसरे से अलग है। In this chapter we will study about some of these variations. इस चैप्टर में इनमें से कुछ भिन्नताओं के बारे में अध्ययन करेंगे। अब आगे है हैबिटेट। हैबिटेट का मतलब होता है पशु व पौधों का प्राकृतिक वास, निवास स्थान, आवास। Animals live everywhere on the earth. पृथ्वी पर जानवर हर जगह पाए जाते हैं। The place where an animal lives और is found naturally is called its habitat. पृथ-, वो जगह जहां जानवर रहते हैं या प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं उसे habitat कहा जाता है। There are five main habitats on the earth. पृथ्वी पर पांच मुख्य निवास स्थान हैं। These are forest, desert, polar region, ocean and fresh water. Let's now discuss them in detail. ये पांच मुख्य निवास स्थान जंगल, मरुस्थल, polar region, polar region means ध्रुवीय क्षेत्र, north pole, south pole, ocean सागर, महासागर, fresh water, fresh water means which is not saline, usable water. Let's now discuss them in detail. अब हम इन्हें डिटेल में डिस्कस करेंगे। अब आगे फॉरेस्ट, इसके बारे में आगे के वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे।